हेलो फ्रेंड्स आज चलिए एक math magic trick सीखते हैं तो फ्रेंड्स इसमें करेंगे क्या कि आप पहले कोई number बोलेंगे इधर तीनंकों की तो मैं उसका answer पहले इधर लिख दूँगा देन आप फिर यहां बोलेंगे एक बार मैं इधर अपने से लिखूँँगा फिर आप एक बार अपने से बोलेंगे मैं अपने से लिखूँगा कोई तीनंकों की संक्षा जब आप इन सभी को 8 करेंगे तो इतना ही आएगा जितना मैं पहले लिख दिया होँगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो जैसे अगर मालीजी आपने बोला है 256 कोई संक्षा बोला तो मैं पहले सिधर एंसर लिख दूँगा जो की जोडने के बाद आएगा 2254 इतना एंसर आएगा जोडने के बाद देन अगर आप मालीजी लिखते हैं 624 बोलने पे फिर मेरा टम है मैं अपने से लिखूँगा तो मैं अपने से लिखूँगा 375 देन आप बोलेंगे कोई तीन उंकों की संक्षा जैसे आप बोलते हैं 457 तो फिर मैं अपने से लिखूँगा आप इसे सम कर सकते हैं जोड सकते हैं तो ये जोडने के बाद आपका आ रहा है 2254 ही आप जोड सकते हैं तो friends ये trick कैसे वर करती है इसके वारें बात कर लेते हैं तो जो आप starting में इधर number वो लेंगे उसमें से अपन को 2 घटा लेना है जैसे 256 है तो अपन को 2 minus कर लेना है तो 254 हो जाएगा और भीना को सोचे समझे आपको starting में इधर 2 और अपने से count कर देना है जोड लेना है ऐसे र 9 हो जाएगा इस starting में आपको 2 कर देना होगा तो यह हो जाता है basic आपका देन इसके बात जो आप दोवारें से संख्षा बोलते हैं दोवारें से number बोलते हैं तीन उंकों की तो उसके सामने वाला पेर जैसे माली 6 के सामने 3 है 2 के सामने मैंने 7 लिखा 4 के सामने अपने 5 बोला तो मैं 7 के सामने वाला number मैंने 2 लिखा 7 plus 2 लिखा 9 हो जाएगा और 5 के सामने मैंने 4 लिख दिया इन दोनों को सम भी 9 हो जाएगा और 4 के सामने मैंने 5 लिख दिया इसका भी 9 हो जाएगा तो friends इस तरह से जब आप final मिसे aid करेंगे तो यह आपके पहले दिए होए answer के जो आपने सम पहली बता दिया था उसके बराबर होगा तो उम्मीद गाइस कि आप ये ट्रिक लाइक करेंगे, ठैंक्स लॉट गाइस